आज हम बताने वाले हैं खास जानकारी जिसे 1 अप्रैल से नए फाइनेंशियल बजट के अनुसार लागू किया गया है। हो सकता है इसका असर आम आदमी की जेब पर होता हुआ नजर आए। जानना चाहेंगे कैसे? तो मेरी इस वीडियो को पूरा देखिएगा और ऐसी ही जानकारी जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ऑनलाइन पेमेंट, जी हाँ, यानी UPI, वह पेमेंट जिसे हम बिना Bank जाए अपने पैसे को पेमेंट की तरह इस्तेमाल करते हैं। अब UPI का संचालन करने वाली संस्था National Payments Corporation of India यानी NPCI ने नया सर्कुलर जारी किया है। इस सर्कुलर के अनुसार देश में ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के लिए सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किए जाने वाले इस ऑप्शन के लिए अब से ग्राहकों को अतिरिक्त कर देना पड़ेगा। इस सर्कुलर में 1 अप्रैल से UPI के जरिए किसी भी मर्चेंट को होने वाली हर पेमेंट पर पीपीआई चार्ज लगाने की सिफारिश की गई है। इसका मतलब है कि नए वित्तीय वर्ष की शुरुआत के साथ ही UPI से लेन देन भी महंगा होने वाला है। बिजनेस स्टैंडर्ड न्यूज़ के अनुसार NPCI ने पीपीआई चार्ज लगाने की तैयारी कर ली है, जिसके अनुसार 2000 या उससे ज़्यादा के ट्रांजैक्शन पर 0.5 से 1.1% का पीपीआई चार्ज लगाने का सुझाव दिया गया है। यह चार्ज मर्चेंट ट्रांजैक्शन पर लगेगा, जिसका मतलब है यह सीधा पेमेंट करने वाले Users के खाते से ही जाएगा। Bharat में UPI के जरिए होने वाली कुल पेमेंट का 70% हिस्सा 2000 रुपये से अधिक का होता है। ऐसे में अगर अतिरिक्त चार्ज लगेगा तो आम आदमी को हर ट्रांजैक्शन पर 10 से 22 रुपये का एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ेगा। मौजूदा समय में पीपीआई से पेमेंट करना पूरी तरह से फ्री है। पीपीआई चार्ज वॉलेट या किसी कार्ड के जरिए ट्रांजैक्शन करने पर ही लगता है। NPCI ने सर्कुलर में साफ किया है कि 1 अप्रैल को नियम लागू करने के बाद 30 सितंबर 2023 को पहली बार इसका रिव्यू किया जाएगा। नेशनल पेमेंट कॉरपोरेशन NPCI ने अपने सर्कुलर में अलग-अलग फील्ड के लिए अलग-अलग चार्जेस निर्धारित किए हैं। जानते हैं इसकी डिटेल। नेशनल पेमेंट कॉरपोरेशन के अनुसार खेती और टेलीकॉम से जुड़े सेक्टर्स में सबसे कम इंटरचेंज फीस रखी गई थी, तो वहीं पर कंज्यूमर से जुड़ी सेवाओं पर इसे अधिकतम रखा गया है। व्यापारियों को पेमेंट करने वाले Users को इंटरचेंज फीस यानी कि मर्चेंट ट्रांजैक्शन देना पड़ेगा। इस सर्कुलर के मुताबिक Bank अकाउंट और पीपीआई वॉलेट के बीच पीयर टू पीयर यानी अगर दो UPI अकाउंट के बीच की पेमेंट जो व्यापार के लिए रजिस्टर्ड नहीं है और पीयर टू पीयर मर्चेंट दो व्यापारिक अकाउंट वाले UPI में किसी तरह के ट्रांजैक्शन पर कोई शुल्क नहीं देना होगा। दोस्तों, आशा है मेरी इस वीडियो से आप लोगों को ऑनलाइन पेमेंट के बारे में कुछ जानकारी मिल गई होगी। धन्यवाद।